हाय बच्चा लोगों, कैसे हैं आप? और मैं विनय गुप्ता स्वागत करता हूं आपका अपने फेवरेट चैनल Kjb science easy learning। और बच्चा लोगों, आज हम आपके लिए लाए हैं बोर्ड एग्जाम्स के लिए सैंपल पेपर और बहुत अच्छी तरह से इसे करेंगे जिससे आप अपनी तैयारी को चेक कर सकते हैं कि क्या गलती कर रहे हैं और क्या आपने बहुत अच्छा किया हुआ है। तो चलिए बच्चा लोगों, इंस्ट्रक्शंस आप सभी को पता है, थोड़ा स्पीड बढ़ा के रखूँगा, हमें जल्दी से करना है पेपर, तो जल्दी जल्दी देखिए, सबको पता होंगे रूल्स रेगुलेशंस। हम डायरेक्ट पहुंच रहे हैं सेक्शन ए और सेक्शन ए फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है बच्चा लोगों, which of the following, which of the following results is formed when phenol reacts with bromine water. सबको पता है जब फिनॉल ब्रोमीन वाटर से रिएक्ट करता है तो two four six tri bromophenol पैदा होता है। रिएक्शंस आपको आती होगी, इंपॉर्टेंट है और याद रखिए इसका मैंने बताया था वाइट प्रेसिपिटेट पैदा होता है, तो the correct answer is C. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर टू आपकी स्क्रीन पर है, which of the following alkyl halide will undergo S N one reaction most readily. आपको पता होना चाहिए बच्चा लोग, ये तीनों ही टर्सरी हैं, तीनों ही टर्सरी हैं। अब टर्सरी में सबसे ज़्यादा रिएक्टिव वो होगा, हाँ, आपको ऑर्डर तो पता है, टर्सरी, सेकेंडरी, प्राइमरी, और इससे भी पहले कौन आता है बच्चा लोगों, एलाइल हैलाइड, और सबसे ज़्यादा होता है बेंजाइल हैलाइड, ये तो सबको पता है। बट अब टर्सरी हैं तीनों तो कैसे करेंगे, तो रिएक्टिविटी ऑर्डर सबको पता है। बेस्ट लिविंग ग्रुप कौन होता है, आई, फिर कौन होता है बी आर, फिर कौन होता है सी एल, और फिर कौन होता है F. The correct answer is D. अच्छा क्वेश्चन था, ओके। चलिए next, what happens to the atomic size of lanthanoids as the atomic number increase. सबको पता है लेंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन पड़ा होगा, एटॉमिक साइज क्या होता है, डिक्रीज होता है, डिक्रीज होता है, आंसर आएगा डी। मुझसे पहले जल्दी से लगाइए आप और देखिए क्या आ रहा है क्या नहीं आ रहा है, क्या गलती कर रहे हैं। What effects does temperature have on the half life of first order reaction. याद रखिए फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शंस से टेम्परेचर पे क्या असर पड़ेगा, आप सभी को पता। बहुत अच्छा क्वेश्चन डाल दीजिए, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। तो बच्चा लोगों आप सभी को पता है T half is equal to zero point six nine three upon K, और K is directly proportional to temperature. ये तो जानते हैं, टेम्परेचर बढ़ाएंगे के बढ़ेगा, के बढ़ेगा तो टी हाफ कम होगा, टी हाफ कम होगा तो आंसर इज बी। पक्का आ गया, जल्दी से चलिए आगे मूव करते हैं। Which of the following statement is false about a lead storage battery. Lead storage battery false, अरे तो आपको देख रहा होगा, पहला ही गलत देख रहा है क्योंकि ये सेकेंडरी सेल होता है, तो the correct answer is A. आगे आप देख लेना, सारे सही होंगे। चलिए next question for visually challenged learner.
Which of the following statement is true about electrochemical cells? Okay, ये मैंने बहुत अच्छी देखी, कितनी अच्छी लाइन आ गई, एनसीईआरटी की लाइन है, मैंने अभी सेशन लिया तो उसमें थी। Cell potential is an extensive property, याद रखिए सेल पोटेंशियल ट्रू पूछ रहा है, एक्सटेंसिव नहीं होती, कौन सी होती है? इंटेंसिव। और जब एक एक्सटेंसिव एक इंटेंसिव है, पक्का यही दिया होगा, तो the correct answer is B. The Gibbs free energy of electrochemical cell intensive नहीं, ये कैसी होती है? एक्सटेंसिव। ये पक्का अच्छी लाइन है, मैंने वहाँ पे भी अंडरलाइन की थी और बहुत important. Gibbs free energy is undefined for an electrochemical cell, बिल्कुल सही है। ओके, तो सॉरी गलत है, डिफाइंड होती है। सबको आ गया, तो सही कौन सा निकला बच्चा लोगों इसमें? बी। और इंटेंसिव एक्सटेंसिव क्या होता है वो मैं आपको डिटेल में बता चुका हूँ। Six question, in thirty minutes a first order reaction is fifty percent complete, calculate the amount of time it to take complete eighty seven point five percent of the reaction. इसको मैं होमवर्क में दे रहा हूँ आपको, और न्यूमेरिकल है, सबको आता होगा, तरीका भी सबको पता होगा। जल्दी से बताएँगे मुझे आफ्टर the class over कि इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। वैसे मैंने आपको तरीका बताया हुआ है, मैं लिख दे रहा हूँ two point three zero three thirty direct कर रहा हूँ मैं, लॉ फिफ्टी परसेंट है तो हंड्रेड अपॉन फिफ्टी, और इधर कितना है बच्चा लोग को two point three zero three upon T log. Okay, ये क्वेश्चन जरूर आते हैं। ओके, हंड्रेड और नीचे बचेगा eighty seven point five percent complete हो रहा है, तो कितना बचेगा बच्चा लोगों आपका? ट्वेल्व पॉइंट फाइव बचेगा। क्लियर, सॉल्व करना आराम से आएगा क्वेश्चन, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट डाल सकते हैं। जल्दी से बताएँगे इसका आंसर क्या होगा। क्लियर, पक्का। और इसकी शॉर्ट ट्रिक अगर बता दूँ, अगर देखनी शॉर्ट ट्रिक देखना, शॉर्ट ट्रिक, शॉर्ट ट्रिक देखिए, first order reaction fifty percent complete हो रही है तीस मिनट में, फिफ्टी परसेंट मतलब एक हाफ लाइफ, तो फिफ्टी परसेंट खत्म हुई थर्टी मिनट्स में। देखिए क्योंकि बहुत बड़ा हो जाएगा एक नंबर के हिसाब से, तो ट्वेंटी, फिफ्टी परसेंट कंप्लीट हो गई थर्टी मिनट में, तो ट्वेंटी फाइव, अब देखिए ट्वेंटी फाइव और ख़त्म होने, इसका और आधा ख़त्म होने में कितना लगेगा, सिक्सटी मिनट। ओके, और इसका और आधा ख़त्म होने में मतलब कितना रह जाएगा, साढ़े बारह, और कितना लगेगा, थर्टी मिनट और ऐड कर देंगे, कितना आंसर आ जाएगा, ninety. The correct answer is ninety. सबको आ गया कि नहीं आ गया? पक्का आ गया? तो दोनों तरीके से कर सकते हैं, आपको लंबा करना है शॉर्ट तक था, मतलब हर आधे होने में उसे थर्टी मिनट्स लग रहे हैं। चलिए next question, question number seventh, identify the name of the reaction when acetamide is converted into methylamine. Acetamide देखिए C H three C O N H two, इस तरह करते हैं इन क्वेश्चंस को जल्दी जल्दी। और methylamine C H three N H two, देखिए कितना बढ़िया क्वेश्चन है, सी ओ गायब हो गया, कौन सी रिएक्शन है सबको पता है, हॉफमैन डिग्रेडेशन रिएक्शन। कौन सी रिएक्शन है बच्चा लोगों, हॉफमैन डिग्रेडेशन रिएक्शन। चलिए, which of the following statement is not correct about bonding and coordination compound. Which of the following statement is not correct about bonding in coordination. देखिए क्रिस्टल फील्ड थ्योरी होती है, पक्का पक्का, ओके, समझ में आ रहा है ना, बोला करिए।
Not correct about bonding है ना। <coughs> फॉलोइंग स्टेटमेंट, स्टेटमेंट दिया नहीं है तो इसलिए about bonding in coordination compounds, तो कुछ मिसिंग है इस क्वेश्चन में। ओके, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। Next question number ninth, which of the following process does not involve in the production of alcohol. कौन सी प्रोसेस से हम अल्कोहल बना सकते हैं, किससे नहीं। Acid catalyse hydration of alkene, सबको पता है acid catalyse hydration of alkene से बनते हैं, रिडक्शन ऑफ एल्डिहाइड से बनते हैं, हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन ऑफ एल्कीन से बनते हैं, इससे नहीं बनेंगे। Free radical halogenation of alkene, इससे हेलो एल्केन्स बनते हैं। The correct answer is B. चलिए tenth, which of the following, which of the following reacts with primary amines and can be separated from secondary और टर्सरी अमीन्स। वाह, कितना अच्छा क्वेश्चन है कि कौन सा है जो प्राइमरी अमीन से तो रिएक्ट करेगा और सेकेंडरी और टर्सरी को सेपरेट करने के काम आएगा। तो बच्चा लोगों ये कार्बाइल अमीन रिएक्शंस हो गई, सबको आ रही होगी, पक्का आ रहा है कार्बाइल अमीन रिएक्शंस। और कार्बाइल अमीन रिएक्शन है तो कौन होता, chloroform alcoholic OH। The correct answer is C. चलिए इलेवेंथ पे आ जाइए, which of the following is not an application regarding formaldehyde. Formaldehyde की कौन सी एप्लीकेशन नहीं है? तो प्रिजर्वेशन ऑफ बायोलॉजिकल स्पेसिमेन बिल्कुल होता है, पक्का होता है, हंड्रेड परसेंट है। ओके, सबको आ रहा है। सिल्वरिंग और मिरर्स में काम आता है, मैन्युफैक्चर ऑफ बैकेलाइट में काम आता है। एसिटिक एसिड हमने फॉर्मल्डिहाइड से नहीं बना सकते क्योंकि इसमें एक कार्बन है, इसमें दो कार्बन है। क्लियर, तो the correct answer is B. चलिए twelfth, rate law for the reaction A plus two B C is found to be rate K A B. Concentration reactant B is doubled, keeping the concentration constant, the value of rate constant will be. तो बच्चा लोगों याद रखिए, रेट कांस्टेंट से कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट पे कोई असर नहीं पड़ता, रेट कांस्टेंट पर कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट का कोई असर नहीं होता है। रेट कांस्टेंट केवल और केवल टेम्परेचर के संग चेंज होता है। कितना अच्छा क्वेश्चन था। तो the correct answer is A. For visually challenge learners, which of the following statement is not correct about order of reaction. The order of reaction can be fractional number. बिल्कुल आ सकता है बच्चा लोगों, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन फ्रैक्शनल हो सकता है। क्लियर। चलिए order of reaction experiment determined quantity, ये भी बिल्कुल सही है। The order of reaction is always equal to the sum of the stoichiometric coefficient of reactant in the balance chemical, बिल्कुल गलत है। ऐसा केवल कौन सी रिएक्शंस के लिए होता है? एलिमेंट्री रिएक्शंस के लिए होता है। कौन सी रिएक्शंस के लिए? Elementary. The order of reaction is the sum of the power, बिल्कुल सही है, डेफिनेशन हो गई तो सब सही थे, सी गलत था इसलिए सी आंसर है। Which of the following biologically significant coordinate molecule of magnesium. मैंने बताया था मैग्नीशियम का कौन होता है, मैग्नीशियम का सेंट्रल एलिमेंट इनमें से कौन है मैग्नीशियम, सबको पता होगा। The correct answer is chlorophyll. Okay, fourteen, which of the following compound is formed when benzyl alcohol is oxidise. अब देखिए कितना अच्छा question, this is benzyl alcohol C H two, O H oxidise with K M N O four K M N O four आपको पता है primary alcohol this is primary alcohol और प्राइमरी अल्कोहल का जब ऑक्सीडेशन होता है तो याद रखिए सी डब्ल्यू एच बन जाते हैं that is benzoic acid और प्लस एच टू तो the benzoic acid is the correct answer clear चलिए फिफ्टीन ए आर आ गए। Given below are two statements labelled as A R. Addition reaction of water to but one ene in acidic mediums yield butane two ol करके देखना पड़ेगा, ढंग से देखेंगे बच्चा लोग। ओके, तो इधर देखेंगे, इधर इधर but one ene C H three C H two C H double bond C H two, बिना करे तो कर ही नहीं सकते आप, आंसर लगा ही नहीं सकते। और क्या ऐड करना है इसमें, एच टू एसिडिक मीडियम मतलब एच पॉजिटिव। आपको पता है कौन सा एच ओ एच हो जाएगा, मार्कोनिकॉफ रूल लगेगा, और मार्कोनिकॉफ रूल लगेगा तो पक्का क्या बनेगा, C H three C H two C H O H C H three, butane two ol बनेगा भाई, ये तो सही है। ओके, ये तो सही है। Addition of water in acidic medium proceeds through the formation of primary carbocation, नहीं ये भी सही है, आर दोनों सही है, कार्बोकैटायन बनता है, बट प्रॉपर रीजन इसने नहीं दिया, रीजन बताना था कि ये क्या होता है, मार्कोनिकॉफ रूल के अकॉर्डिंग होता है ऊपर, है ना, उसने दोनों बातें सही लिखी हैं, तो the correct answer is B. चलिए सिक्सटीन पे आ जाइए। Given below are two statement again, vitamin D can be stored in our body, vitamin D है वो हमारी बॉडी में स्टोर होती है, बिल्कुल सही है, क्योंकि ये फैट सॉल्युबल होती है, और this is fat soluble, reason भी सही दिया, ए भी सही दिया हुआ, तो the correct answer is A. देखिए कितने अच्छे अच्छे क्वेश्चन है। Seventeen, given below are two statement, transition metals are good catalyst, बिल्कुल सही है, ए ट्रांजिशन मेटल्स होते हैं वो गुड कैटालिस्ट होते हैं, और क्यों, और बी टू ओ फाइव जो एग्जाम्पल दे दिया है उसने, और P T is used in the preparation of H two S O four by contact process. देखिए ट्रांजिशन मेटल गुड कैटालिस्ट है और एग्जाम्पल भी दिया है, बट इसने ये नहीं था प्रॉपर रीजन, प्रॉपर रीजन होना चाहिए था, इसलिए इसका आंसर बी होगा। प्रॉपर रीजन नहीं है तो एक एग्जाम्पल दे दिया उसने, बी। चलिए आगे बढ़ते हैं। Eighteen, given below are two statement, acetanilide is less basic than aniline. कितना अच्छा क्वेश्चन है, आपको मैंने बताया था एनिलीन बहुत ज़्यादा रिएक्टिव होती है, इसलिए उसको प्रोटेक्ट करने के लिए एसिटिलेशन कराना पड़ता है, C S three C O का होल ट्वाइस ओ, और क्या बन जाता है, that is N H C O C S three, that is acetanilide. और पक्का, और ये तो सही है, लेस बेसिक एटीन, ओके ये सही है बिल्कुल, क्योंकि इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी कम हो जाती है, कौन खींच लेता है, सी ओ। और रीजन इसका रेजोनेंस बना के दिखाना होता है, मैंने कॉपी में करा। Acetylation of aniline results in decrease of electron density of nitrogen, बिल्कुल सही है, सब कुछ सही है, रीजन भी दे रहा है ए आंसर। चलिए सेक्शन बी आ गए, और सेक्शन ए हमने खत्म किया ट्वेल्व मिनट्स में। चलिए आगे बढ़ते हैं, सेक्शन बी सात क्वेश्चन है, इंटरनल चॉइसेस होंगी टू क्वेश्चंस में, following are very short type and carry two marks each. चलिए नाइनटीन आ गए और नाइनटीन में ढंग से देखेंगे बच्चा लोगों, हमें ये पूरी रिएक्शंस दी हुई, हमसे कह रहा है राइट रेट लॉ। रेट लॉ हमेशा स्लो रिएक्शन देख के लिखा जाता है और स्लो रिएक्शन देख के लिखेंगे तो रेट इक्वल्स टू के, और स्लो रिएक्शन में जो रिएक्टेंट आ रहे हैं बिल्कुल उन्हीं को लिख देते हैं, बिल्कुल एज it is. ये आ गया क्लियर। अगर हमसे कहेगा ओवरऑल ऑर्डर तो इसकी भी वन पावर है, इसकी भी वन पावर है, ऑर्डर आपकी आ गई two. Okay, out of step first and second which is one is rate determining, पक्का slow step is the rate determining. Okay, तो the answer is step first. देखिए खत्म। अब देखिए कैसे ऐसे क्वेश्चंस आइए, difference between the following amylose and amylopectin. Amylose और अमाइलोपेक्टिन सबको पता होना चाहिए, बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, है ना। तो अमाइलोज वाटर सॉल्युबल होता है, है ना, ये वाटर सॉल्युबल है, और अमाइलोपेक्टिन वाटर इनसॉल्युबल है। लीनियर और ब्रांच का भी लिख सकते हैं आप दोनों में, क्लियर। और इसमें नंबर ऑफ यूनिट्स का भी डिफरेंस लिख सकते हैं, अच्छा क्वेश्चन है। Fibrous proteins and globular protein important question है, याद रखना। फाइब्रस प्रोटीन्स में जो पॉलीपेप्टाइड चेन्स होती हैं run parallel, run parallel, okay, fibrous पक्का। वाइल इन ग्लोबुलर प्रोटीन्स क्या होगा बच्चा लोगों, chains of polypeptide coil around, coil around, ये दोनों याद होनी चाहिए, जरूर आता है, around to give a spherical shape, spherical shape, clear. Write chemical reaction to show that open chain structure of open structure of D glucose contain the following straight chain के लिए हमें ग्लूकोज की रिएक्शन किससे करानी होती है, एच आई से, आपको आती होगी, पक्का करेंगे, खुद करेंगे, एच आई से रिएक्शन। एल्डिहाइड is carbonyl group, अब एल्डिहाइड है कार्बोनाइल ग्रुप, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। केवल कहता है कार्बोनाइल ग्रुप है, केवल कार्बोनाइल, तब हम कार्बोनाइल के लिए हम एस सी एन और किससे करा सकते थे, हाइड्रोक्साइलामीन से। बट कह रहा है एल्डिहाइड ग्रुप है, एल्डिहाइड नाइन्टी परसेंट गलत कर जाते हैं बच्चे। तो बच्चे लोगों <clears throat> इसके लिए हमें किससे रिएक्शन करानी होगी, उसका ऑक्सीडेशन कराना होगा ब्रोमीन वाटर से, और ब्रोमीन वाटर से ऑक्सीडेशन कराते हैं तो क्या बनता है, ग्लूकोनिक एसिड। समझ में आया? पक्का, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, पक्का आता है। रिएक्शन लिखनी होगी, बिना रिएक्शन के कोई काम नहीं चलेगा, रिएक्शंस लिखनी होगी। Next question, question number twenty one, out of chlorobenzene and benzyl chloride which one gets easily hydrolyzed by aqueous NaOH and why? बहुत ईजी है, chlorobenzene this is Cl, okay, और this is benzyl chloride C H two C L, पक्का लोगों। ये एरोमेटिक यानी कि दैट हेलो अरीन है, पार्शियल डबल बॉन्ड की वजह से क्या नहीं होगा बच्चा लोगों को, पार्शियल डबल बॉन्ड रेजोनेंस की वजह से क्या होगा, आ, क्या नहीं होगा, हाइड्रोलाइज नहीं होगा। जबकि ये C H two C L है, बेंजाइल कार्बोकैटायन बनाएगा, ज़्यादा रिएक्टिव होगा, बहुत ज़्यादा रिएक्टिव होगा, तो इसलिए इसका आंसर आएगा कौन, बेंजाइल क्लोराइड ज़्यादा ईजिली हाइड्रोलाइज होगा। क्यों, रीजन मैंने लिख दिया, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, सबको आ रहा है ना। हाँ, predict the major formed product formed one two bromopentane, two bromopentane है ना, देखना टू ब्रोमोपेंटेन को देखना।
C H three C H B R C H two C H two C H three. जैसे टू ब्रोमोपेंटेन है, इससे मेजर प्रोडक्ट कौन सा पैदा हुआ, सेटजेफ रूल लगेगा, यहाँ से बी आर हटेगा, है ना, अल्फा और दिस इज बीटा बीटा। अब बेटा बच्चे लोगों यहाँ से C H two double bond C H आएगा और यहाँ पे सी एच, तो जो मेजर बनना है वो लिख रहा हूँ direct, C H double bond C H C H two C H three. कौन से रूल के अकॉर्डिंग बना, this is pent two ene. Okay, ये मेजर होगा, कौन सा rule, Saytzeff rule. Pent one ene भी बनेगा बट वो मेजर नहीं होगा, इसने बात करी है किसकी, मेजर प्रोडक्ट की। बहुत अच्छे क्वेश्चन है, ये सबको आया कि नहीं आया, पक्का आया। चलिए तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट करते हैं। मैं आगे की ओर दिखा रहा हूँ इसे, तब तक रब कर रहा हूँ फटाफट से। ओके चलिए next, give the formule of the following compounds. Potassium tetrahydrox hydroxidozincate, है ना, तो सबसे पहले के लिखो, और जिंकेट है तो पक्का काउंटर आयन आगे होगा, बॉक्स पीछे होगा। टेट्राहाइड्रोक्सीडो zincate, zincate Z N O H और फोर। अब जेड एन की वैलेंसी है टू दी है, प्लस टू, ओ एच पे माइनस वन होता है, माइनस फोर, माइनस टू आ गया, माइनस टू आ गया पूरा, तो इस पे आएगा टू, तो the formula is K two Z N O H four, पक्का। चलिए hexaammine platinum four chloride, hexaammine platinum four chloride लिखना है आपको, तो बच्चा लोगों क्या करेंगे, सबसे पहले ये आगे आ गया इधर और क्लोराइड आ गया पीछे। Hexaammine platinum four chloride, platinum hexaammine N H three का होल आ सिक्स। ओके, अब फोर है, इस पे फोर और इस पे जीरो है, क्लियर। तो फोर आएगा तो सी एल पे क्या आ जाएगा, फोर, सी एल फोर, सबको आगे रहेगा। हेक्सा अमीन प्लेटिनम फोर क्लोराइड, बहुत अच्छे क्वेश्चन थे, सबको आगे या नो बोलिए। ये सिक्स है, सिक्स देख रहा होगा मैं, दिस इज सिक्स, सबको आगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं, question number twenty third, next equation का क्वेश्चन है। मैं करूं, मैं करूं, आप कर रहे हैं, आप कर लेंगे। चलिए मैं डायरेक्ट कर रहा हूं, देखना। ई सेल, और ये जरूर तीन नंबर के क्वेश्चन आते हैं, यहाँ पे दो का दिया, तीन का भी आ सकता है। Okay, E naught cell, E naught cell two point seven one minus zero point zero five nine one upon N, N आएगा दो। ओके, लॉग ऊपर आएंगे प्रोडक्ट, प्रोडक्ट कौन है ऊपर, एक मिनट, प्रोडक्ट कौन है बच्चा लोगों, प्रोडक्ट है आपका एम जी टू पॉजिटिव, तो मैं डायरेक्ट कंसंट्रेशन लिख रहा हूँ टेन की पावर माइनस थ्री। अच्छा ये सी यू क्यों नहीं आया, सॉलिड है सबको पता है, नीचे आएगा सी you to positive, तो that is ten की पावर कितना आएगा बच्चा लोगों? माइनस टू। सॉल्व कर लेंगे, आंसर आ जाएगा। पक्का आ रहा है कि नहीं आ रहा है? पक्का आ रहा है मेरे बच्चों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। For the reactions N two O five G four N O two O two G the rate of formation this कितनी दी है, रेट ऑफ डिसअपियरेंस निकालनी है। देखिए कैसे करते हैं इन क्वेश्चंस को, जरूर आते हैं। रेट इक्वल्स टू, हमें किस किस का निकालना है, फॉर्मेशन ऑफ एन ओ टू और disappearance of N two O five. Disappearance of N two O five को ऐसे लिखेंगे, माइन, माइनस वन अपॉइंट टू जो नंबर है, okay, N two O five upon delta T equals to किससे रिलेट करना है, एन ओ टू से, तो one upon four delta N O two upon delta T. Clear. अब हमें दिया क्या, हमें निकालना है आपका रेट ऑफ डिसअपियरेंस, मतलब delta N two O five upon delta T, ये टू का ऊपर चला जाएगा टू अपॉन फोर, और delta N O two upon जो दिस दिया हुआ है two point eight into ten की पावर माइनस थ्री। सॉल्व करेंगे आपका आंसर आ जाएगा और पक्का आपको समझ में आया होगा फोर पॉइंट सेवन, ओके, तो this is one point four into ten की पावर माइनस थ्री। यूनिट लिखा करिए, कट जाएगा नहीं तो आपका यूनिट है एम एस माइनस वन। चलिए सबको आ गया। चलिए next, how do you convert, मैं रफ कर रहा हूँ क्योंकि मुझे, अ, स्पेस चाहिए, तो इधर देखिए ये सबको समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। चलिए how do you convert ethanal to propanone. अब देखिए इथेनल एल्डिहाइड से कीटोन बनाना है, एल्डिहाइड से कीटोन बनाना है बच्चा लोगों, और मैंने आपको बताया था इथेनल से प्रोपेनॉन है, है ना। तो पहले तो एल्डिहाइड से हम क्या बनाएंगे, एल्कोहल बनाएंगे। एल्डिहाइड से हमने कीटोन कहीं नहीं सीखा, और एल्डिहाइड से कीटोन बनाने, पहले एल्कोहल बनाने के लिए आपको ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से रिएक्शन करानी होगी। तो मैं लिख रहा हूँ, पूरा कर रहा हूँ इसे, C S three H C O है ना, C S three M G B R, this is okay, पक्का आ रहा है, ईथर होता ही है वो तो, ड्राई ईथर। तो क्या बनेगा, C S three H C, okay, O से क्या जोड़ेगा बच्चा लोगों, पक्का ओ है ना, और ओ से क्या जोड़ेगा, एम जी बी आर, और इससे जोड़ेगा सी एस थ्री। अब बस कुछ नहीं करना, यहाँ से तोड़ दो, ये एच हाइड्रोलिसिस हो गया। अब इसका ये बन जाएगा आपका C S three C H O H C S three, पक्का ये बन गया। अब इससे हम क्या करेंगे बच्चा लोगों, इधर देखिए, इससे हम दिस, अब हमें प्रोपेन टू ऑन बनाना है, प्रोपेन ऑन या प्रोपेन टू ऑन एक ही बात होती है, याद रखना। बस इसका क्या कर देंगे, रिडक्शन कर देंगे। और रिडक्शन करने के लिए आपके पास पता है, आपको पता है एल्डिहाइड कीटोन ये क्या है, सॉरी ऑक्सीडेशन करेंगे, रिडक्शन से तो उल्टा होता है। तो क्या करेंगे जल्दी बोलो फटाफट से, प्रोपेनॉन है ना, तो बस कर दीजिए सी आर ओ थ्री, तो आपका बन जाएगा C H three C double one O C H three. बहुत अच्छा क्वेश्चन था, वेरी इंपॉर्टेंट डाल दीजिए, the most important question. Clear. Next, ये जरूर आता है पेपर में, टोलुइन टू बेंजोइक एसिड, इसके बिना तो पेपर ही नहीं बनता। टोलुइन देखिए, this is toluene C H three और के एम एन ओ फोर को कुछ होता है, सबको याद होगा। This is क्या बनेगा, सी डबल ओ के, यहाँ पे क्या क्या करें, हीट, और फिर ओ एच भी लिखा करें, और फिर यहाँ पे एच थ्री ओ पॉजिटिव करेंगे तो सी डबल ओ एच। ये सबको आ गया कि नहीं आ गया? पक्का आ गया? पक्का। चलिए मैं रफ कर रहा हूँ, ये सबको आ गया होगा। तो नेक्स्ट बच्चा लोग आगे की ओर मूव करते हैं इधर। Next question, account for the following, मैं सारे क्वेश्चंस करा रहा हूँ। Aromatic carboxylic acid do not undergo Friedel Craft reaction, जैसे एनिलीन नहीं देती फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन, ये भी नहीं देता, दोनों का रीजन थोड़ा सा स्लाइटली डिफरेंट होता है, क्योंकि एक कैसा ग्रुप होता है, डीएक्टिवेटिंग ग्रुप होता है, डीएक्टिवेटिंग ग्रुप है, और डीएक्टिवेटिंग ग्रुप है, और जो this is A L C L three and reacts with, किससे रिएक्ट्स कर लेगा बच्चा लोगों, acid A L C L three. Okay, पक्का लोगों, पक्का, और डीएक्टिवेट the ring. बहुत अच्छा क्वेश्चन है, एक नंबर का वेरी इंपॉर्टेंट डाल देना। P K value of four nitrobenzoic acid is then benzoic acid. याद रखना पी के वैल्यू, पी के वैल्यू कम है, जिसकी पी के कम है मतलब उसका एसिडिक करेक्टर ज़्यादा है, एसिडिक हायर, हायर एसिडिक होगा। क्यों होगा, रीजन सबको समझ में आ रहा होगा, नाइट्रो, क्योंकि नाइट्रो ग्रुप कैसा ग्रुप होता है बच्चा लोगों, बहुत इंपॉर्टेंट है, पक्का आएगा। नाइट्रो ग्रुप कैसा होता है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, it decreases the, decreases the electron density and increases the stability of carboxy, benzoate ion. पक्का पक्का आएगा, इसके बिना तो पेपर नहीं बनेगा, स्टेबिलिटी ऑफ बेंजोएट आयन। अब ज-, जरूरी नहीं कि सेम क्वेश्चंस आए, बट कंसेप्ट यही रहेंगे। ओके, चलिए नेक्स्ट देखिए, सेक्शन बी खत्म हो गया, और सेक्शन बी खत्म होते होते हमारा टाइम हो गया 25 मिनट्स। आगे की ओर मूव कर रहे हैं, मैं आपके टाइम को वेस्ट नहीं करना चाहता, समझ में आया ना, प्लीज़। तो चलिए रफ कर रहा हूँ मैं पूरा कुछ, रफ करने की जरूरत नहीं, मैं चलिए आगे ही बढ़ जाता हूँ उधर। चलिए सेक्शन सी, और सेक्शन सी में है 5 क्वेश्चंस होंगे with internal choice in 2 questions, are short answer type and carry 3 marks each. चलिए अब देखिए इस क्वेश्चन को, A B C are 3 non cyclic, क्या है बच्चा लोगों, functional isomers of carbonyl compound.
चलिए कार्बोनाइल है पक्का, तो क्या क्या हो सकते हैं, एल्डिहाइड और कीटोन जो भी है। ओके, फॉर्मूला दिया हुआ है C four H eight O. Isomers A and C gives positive Tollens test, ये मैंने पहले कराया हुआ है question, but, uh, whereas isomers B does not give Tollens test. A और सी टॉलेंस टेस्ट दे रहे हैं पक्का, बट बी नहीं दे रहा, तो पक्का ए और सी तो एल्डिहाइड होंगे और बी पक्का कीटोन होगा, ये तो पता चल गया। But gives positive iodoform test, B वाला कीटोन है, पॉजिटिव आयोडोफॉर्म टेस्ट दे रहा है, तो isomers A and B on reduction, ये सेम क्वेश्चन मैंने कराया है, on reduction with Z N H G S C L gives the same product, write the structure of A B C and D. तो बच्चा लोगों C four H eight O है, तो देखिए आइसोमर्स है, पहली बात तो आइसोमर्स है, तो ए, ए होगा आपका C H three C H two C H two C H O पक्का, और बी होगा आपका, कह रहा है ए और C gives positive Tollens test, B पहले होगा तो, कीटोन्स और कीटोन्स होगा, और कह रहा है आयोडोफॉर्म टेस्ट दे रहा है, तो पक्का उसमें कौन सा ग्रुप होना चाहिए, C H three C O group होना चाहिए, और C H two C H three, A B हो गया, पक्का हो गया, पक्का पक्का। और सी क्या होगा, सी भी एल्डिहाइड है, बट अंतर क्या होगा, उसमें ब्रांच होगी C, C H three C H C H three C H O. सबको आया कि नहीं आया बताइए, पक्का ए बी सी। अब बच्चे लोगों को क्या कह रहा है, कैसे पता चलेगा सर हमने जो लिखा है सही लिखा है। ए और बी दोनों क्या है, रिडक्शन पे सेम प्रोडक्ट देते हैं। अब इसका क्लीमेंसन रिडक्शन कराइए आप, इसका और इसका दोनों के क्लीमेंसन रिडक्शन से आपको देखिए सी एच ओ का क्या बन जाएगा, सी एच टू है ना, तो ये बन जाएगा ब्यूटेन, और इसका भी ब्यूटेन बन जाएगा, दोनों ब्यूटेन बनेंगे। सबको आ रहा है Z N H G C L. Okay, तो डी क्या होगा, डी मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ C H three C H two C H two C H three. आपको सबको पता है क्लीमेंसन रिडक्शन में Z N H G S C L concentrated H C L Clemmensen reduction देता है, और सी ओ से बन जाता है सी एच टू और एच थाई सी एच सी ओ से बन जाता है सी एच टू। ओके पक्का, ये सबको आ गया कि नहीं आ गया। सारी रिएक्शंस लिखनी होती है फ्री में, जो जो रिएक्शंस इसमें दी हैं वो सब लिखनी होती है। Out of A B and C isomer which one is least reactive. Common sense है कीटोन सबसे कम रिएक्टिव होते हैं और कीटोन सबसे कम रिएक्टिव होंगे, तो द करेक्ट आंसर कौन होगा, बी होगा। B is the least reactive. ये सबको आ गया, कितना अच्छा क्वेश्चन था, तीन नंबर का, बट रिएक्शन जरूर लिखिए बस, सबको आ गया। चलिए नेक्स्ट ट्वेंटी सेवन कोऑर्डिनेशन का है, coordination compound iron third, oh my god copy में कराया बिल्कुल same to same, iron third hexacyanoferrate है ना, तो आयरन थर्ड हेक्सासाइनोफेरेट है, तो भैया इधर देखिए आयरन तो बाहर आ गया, हेक्सासाइनोफेरेट एफ ई C N six. Clear सबको आ रहा है? अब बच्चा लोगों हमें चार्ज बैलेंस करना है, तो इस पर कितना चार्ज है, प्लस टू और माइनस सिक्स, माइनस फोर आया, और इस पर प्लस थ्री है, तो उल्टा पुल्टा मल्टीप्लाई कर देंगे तो जब फोर और यहाँ पे three, this is the formula. सबको आया कि नहीं आया? कितना बढ़िया क्वेश्चन था, कॉपी में कराया, याद रखना, आएंगे जरूर। What type of isomerism exhibited by the complex? बेटा ये सी एल और एस ओ फोर है, दोनों एक्सचेंज कर लेंगे, आयोनिक, आयोनाइजेशन आइसोमेरिज्म शो करेंगे। कौन सी करेंगे? आयोनाइजेशन आइसोमेरिज्म। ओके, और डेफिनेशन आती होगी पक्का। Write the hybridization number of unpaired electron complex C O F six, copy में हो रहा है सेम एग्जांपल, और मुझे तो याद है, आप पूरा देखना, करके देखना पड़ेगा वहाँ पे। और, uh, the, uh, this is S P three D two, okay, और करके देख लेना। और अन-, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स फोर आएंगे, आपको आना चाहिए, पूरा करना पड़ेगा वहाँ तो भाई, यहाँ और ज़्यादा टाइम नहीं लगता, मुश्किल से दो मिनट में आप पूरा कर लेंगे इसे। चलिए next question, question number twenty eight, measurements of osmotic pressure method is preferred for the determinant. Oh my god, very important question theory का। ऑस्मोटिक प्रेशर बेस्ट मेथड होती है, क्यों होती है बच्चा लोगों? एक तो ये रूम टेम्परेचर पे मेजर हो जाती है, पूरा लिखा हुआ है मैंने रूम टेम्परेचर पे, जबकि डेल्टा टीवी को हाई टेम्परेचर चाहिए होता है और डेल्टा टी एफ को लो टेम्परेचर चाहिए होता है। और दूसरा बात है बच्चा लोगों, इसकी वैल्यू सफिशिएंटली हाई आती है, सफिशिएंट आती है डाइल्यूट सॉल्यूशन में, जबकि डेल्टा टीवी की वैल्यू और डेल्टा टी एफ की वैल्यू बहुत कम आती है। सबको आया कि नहीं आया? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पक्का आएगा। Aquatic animals are more comfortable in cold water than in warm water. तो एक्वेटिक एनिमल्स मोर कंफर्टेबल होते हैं कोल्ड वाटर में बच्चा लोगों, क्योंकि कोल्ड वाटर में डिजोल्व ऑक्सीजन का अमाउंट क्या होगा ज़्यादा, ड्यू टू क्योंकि टेम्परेचर बढ़ाने पे सॉल्युबिलिटी क्या हो जाती है, कम हो जाती है, पक्का। तो oxygen is more soluble in cold water है, पक्का, कोल्ड वाटर और लो टेम्परेचर। ली चैटलियर प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग गैस की सॉल्युबिलिटी टेम्परेचर बढ़ाने पे कम हो जाती है। Elevation of boiling point of one M K C L solution is nearly double that one M. देखिए अब ऐसे क्वेश्चन जरूर आते हैं, तो यहाँ पे कितने आयंस होंगे, टू आयंस होंगे। के सी एल टूटेगा टू आयंस में, जबकि शुगर सॉल्यूशन नॉन इलेक्ट्रोलाइट है, इलेक्ट्रोलाइट है, तो पक्का दो आयंस में बनेगा, तो आई की वैल्यू कितनी आएगी, टू आएगी, और आई टू आएगा तो पक्का जो भी आएगी उससे टू से मल्टीप्लाई हो जाएगा। सबको आया पक्का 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 पक्का। चलिए next question number twenty nine, twenty nine C S three का होल ट्वाइस, वेरी इंपॉर्टेंट डाल देना, सी एच थ्री का whole twice N H is more basic than C H three का whole thrice N in aqueous solution, बहुत इंपॉर्टेंट। तो बच्चे लोगों को जब भी ये क्वेश्चन आए ना, इथाइल, अ, मिथाइल का इथाइल से, सॉरी, अ, आपको याद होगा मिथाइल का ऑर्डर क्या होता है, टू वन थ्री गैसियस तो एक्वस में, और इथाइल का सबको पता है टू थ्री वन। जब भी ये क्वेश्चन आए तो आपको लिखना है पक्का, it is due to combined factor of, मैं कहीं लिख दूं, लिख दे रहा हूँ, due to combined factor of Factors of steric hindrance, inductive effect और solvation effect. Okay, solvation effect और एंड कौन सा बच्चा लोगों, इंडक्टिव इफेक्ट। तो ये डिटेल में हमें नहीं लिखना होता, एक नंबर का आता है, इसलिए ऐसे लिख सकते हैं। ऑर्डर भी बताइए, ऑर्डर भी जरूर बताइए फ्री में कि मिथाइल का ऑर्डर होता है 213 और इथाइल अगर पूछता तो 231, ये सबको आना चाहिए और जरूर आते हैं बेसिक ऑर्डर पे। Aromatic diazonium salts are more stable than aliphatic diazonium salt, सब कुछ कॉपी में है। Aromatic diazonium salts are more stable क्योंकि वो क्या होते हैं, रेजोनेंस स्टेबलाइज होते हैं। रेजोनेंस स्टेबलाइजेशन होता है जबकि इनमें रेजोनेंस नहीं पाया जाता। और आपको रेजोनेंस बनाना होगा एरोमेटिक डायजोनियम सॉल्ट्स का, ये पक्का मीन्स का फेवरेट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है give a simple chemical test to distinguish between aniline and N N dimethyl. This is primary amine, this is secondary amine. और प्राइमरी और सेकेंडरी जब भी देखें तो कौन सा टेस्ट देंगे, कार्बाइल अमीन टेस्ट। पूरा स्टेटमेंट लिखना होगा हेडिंग डाल के बाय कार्बाइल अमीन टेस्ट। और बदबूदार बच्चा पैदा होता है, रिएक्शन लिख दें एनिलीन की तो सोने पे सुहागा, बहुत इंपॉर्टेंट है, पक्का पेपर में आएगा carbyl amine test. Clear, chloroform K O H. चलिए next question number 30, out of C H three C B R and C H three C I which one is more reactive toward S N one and Y. अभी ऊपर भी सेम क्वेश्चन था, ए टर्सरी है, ए भी टर्सरी है, बट ए ब्रोमाइड है, आयोडाइड है, तो आयोडाइड ज़्यादा क्या होते हैं, रिएक्टिव होते हैं। ओके, रिएक्टिव, तो ये वाला ज़्यादा रिएक्टिव होगा। सबको आ गया पक्का, पक्का आ गया। Which one is more reactive towards, क्योंकि iodide is a better leaving group लिखना पड़ेगा, due to large size of iodine iodide is a better leaving group. Okay, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा। Write the product form when paranitrochlorobenzene is heated with aqueous. Oh my god, paranitrochlorobenzene आपको याद है मैंने डाउ प्रोसेस पढ़ाई थी, डाउ प्रोसेस, डाउ प्रोसेस, और डाउ प्रोसेस में आपको याद है ये क्लोरीन है, है ना। एक मिनट रफ कर रहा हूँ, ऊपर स्पेस नहीं है मेरे पास। चलिए इस क्वेश्चन को मैं ऊपर यहाँ पे कर रहा हूँ जिससे कि प्रॉपरली समझ में आए। इधर, हाँ, अरे चलिए इधर, तो पे आपको याद है this is, आपको याद होना चाहिए क्लोरोबेंजीन, डाउ प्रोसेस। क्लोरोबेंजीन कहती विनय सर मेरे तो बच्चे ही नहीं पैदा हो रहा है, फिनॉल नहीं पैदा हो रहा, तो क्या होगा प्रोडक्ट आपको याद है। तो यहाँ पे हमने कहा कि या तो ऑर्थो पे लगाओ या पैरा पे, तो हमने एक बार ऑर्थो पे लगाया था, अब यहाँ पे पैरा पे लगा दे रहे हैं। तो पैरा पे लगाएंगे, क्या करा रहे हैं, एन ए ओ एच से, और फिर उसका क्या करा रहे हैं, एसिडिफाई करा रहे हैं। दोनों स्टेप संग कर दिए मैंने, तो आपको ध्यान हो ये कॉपी में सब हो रहा है। डाउ प्रोसेस देखना पक्का मिल जाएगा। सी एल और यहाँ पे क्या आएगा, सी एल की जगह क्या आ जाएगा, ओ एच, और ये रह जाएगा एन ओ टू, तो फोर नाइट्रोफिनॉल पैदा हो जाएगा। फोर नाइट्रोफिनॉल क्यों हुआ ऐसा बच्चा लोगों, क्योंकि nitro group is electron withdrawing group, और ये क्या करता है, इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी को कम कर देता है। ओके, पक्का सबको आया, बहुत अच्छा क्वेश्चन।
बहुत अच्छा। चलिए, why dextro and levo rotatory isomers of butane two ol are difficult to separate by fractional distillation. Okay, कितना अच्छा क्वेश्चन है, क्योंकि अब ये देखिए मैंने सब लिखा है, लीवो और डेक्स्ट्रो इनेंसियोमर्स होते हैं, हेलो एल्किन देखना कॉपी में एक एक लाइन दिखेगी, इनेंसियोमर्स होते हैं ना, उनका सेम बॉइलिंग पॉइंट्स होता है, because they are enantiomers, because they are enantiomers and have same boiling point and same physical properties, इसलिए इसे हम फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन से सेपरेट नहीं कर सकते, फिजिकल प्रॉपर्टीज। अच्छा क्वेश्चन, चलिए नेक्स्ट आ गए हम। ओके, अब नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहे हैं जल्दी से, इधर रब कर रहा हूं इधर, चलिए। Identify the chiral molecule in the following pair. Chiral molecule शकल बनानी पड़ेगी भाई, एक दो तीन चार, ब्यूटेन टू ऑल है, ब्यूटेन टू ऑल, थ्री पे मिथाइल है, थ्री पे मिथाइल है, डंडे मारेंगे तीन, इस पे एच, इस पे आएगा एच और एच थ्री, पक्का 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 पक्का। और two four dimethyl butane three ol, two four dimethyl मैं बना के दिखा रहा हूँ भैया, मैं देखिए क्वेश्चन आपके सामने कर रहा हूँ। टू फोर, एक दो तीन चार, टू फोर, टू पे और फोर पे मिथाइल और थ्री पे ol, C H three, C H three H, यहाँ पे क्या बच्चे लोगों, butane three ol, three ol four, ये नाम ही गलत दिया हुआ है, two four dimethyl butane three ol. Okay, इधर देखिए डाईमेथाइल ना और three ol, one two three, तो फिर इधर से काउंटिंग होगी, ये नाम ही गलत दिया हुआ है और तो है ना, तो इसलिए दिस। और देखिए ये क्यों क्रेल है, क्रेल क्यों है देखिए, क्रेल इसलिए है, ए वाला, ए वाला क्रेल है क्यों, देखिए एक ग्रुप ए लगा हुआ है, एक ग्रुप ए लगा हुआ है, एक ग्रुप ए लगा हुआ है, तीन, और चौथा ग्रुप पूरा ए लगा हुआ है। क्लियर, चारों ग्रुप अलग अलग लगे हुए हैं, इसलिए क्रेल होगा, ये नहीं होगा क्रेल। ओके चलिए पक्का, ब्यूटेन में थ्री पे ऑल तो हो ही नहीं कहीं पे भी, टू पे ऑल होगा वो, क्योंकि ओ एच को प्रायोरिटी मिलती है ना, तो इसलिए गलत दिया हुआ है टू है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं next. Write the structure of product when chlorobenzene treated with methyl chloride in the oh my god, कितना अच्छा क्वेश्चन है, देखते हैं इस क्वेश्चन को, बहुत बढ़िया। देखिए chlorobenzene is treated with methyl chloride, देखो क्लोरोबेंजीन सी एल किससे रिएक्ट करा रहे हैं, C S three C L in the presence of sodium metal, and dry ether. अच्छा रिएक्ट कराने, ओके बताओ कौन सी रिएक्शन है, कोई बताएगा तो जल्दी बताइए, कोई बता सकता है तो। आपने एक वुर्ट्ज़ रिएक्शन पढ़ी थी, एक फिटिक पढ़ी थी, एक Wurtz Fittig, this is Wurtz Fittig Na की प्रेजेंस में ड्राई ईथर है ना। तो इस रिएक्शन को मैं दोबारा लिख दूं, आपको अच्छी तरह समझ में आएगी। इधर देखना कैसे, इधर this is, कितना अच्छा क्वेश्चन है, क्लोरोबेंजीन टू एन ए और this is methyl chloride in the presence of dry ether. अब देखिए अच्छी तरह समझ में आ रही ना, पहले नहीं आती ना। और this is क्या बन जाएगा, C L N A C L निकल गया और सी एच थ्री, पक्का आ गया कि नहीं आ गया, जैसे टोलुइन, टोलुइन बन जाएगा भैया लोगों, कितना अच्छा क्वेश्चन था। अब आप कहते हैं सर वुर्ट्ज़ फिटिंग नहीं आई पेपर में या फिटिंग नहीं आई, भैया सब आता है बट ऐसे नहीं आएगा कि किसी ने इंपॉर्टेंट लगा दिया आपको, ए वुर्ट्ज़ कर लियो, फिटिंग कर लियो, वुर्ट्ज़ फिटिंग, उसने नाम से पूछा है नहीं पूछा ना, पर इसलिए कोई इंपॉर्टेंट नहीं होता, इसलिए आप पूरा ढंग से कंसेप्ट पढ़िए। चलिए, write the structure of alkene formed by dehydrohalogenation of one bromo, क्या है वन ब्रोमो, एक मिनट मैं देखो देख नहीं था मुझे, हाँ one bromo one methyl cyclohexane. आओ भैया अच्छा क्वेश्चन है, इधर देखते हैं, one bromo one methyl cyclohexane, तो ये पहले साइक्लोहेक्सेन बना दो, वन पे ही ब्रोमो है और वन पे ही क्या है बच्चा लोगों, मिथाइल है, तो this is methyl और this is bromo cyclohexane हो गया। अब क्या कह रहा है, अल्फा एल्कीन निकालनी है, alpha, this is alpha carbon, alpha से निकलेगा हेलोजन और बीटा से निकलेगा हाइड्रोजन। अब बच्चा लोगों यहाँ से निकलेगा या यहाँ से, इस वाले बीटा से, कॉमन सेंस है, अगर यहाँ से निकालेंगे तो हाइड्रोजन ज़्यादा रह जाएंगे, सेटजेफ रूल कहता है, हैं, तो पक्का क्या बनेगा इसका, डीहाइड्रो, सेटजेफ रूल वाला टॉपिक है, है ना, के ओ एच, तो आपका ये बनेगा, मेजर प्रोडक्ट की बात कर रहा है तो this is major की ही बात करते हैं, सॉरी ये मैंने बेंजीन बना दी, एक मिनट, इधर देखिए दिस और ए सी एच थ्री, पक्का आ रहा है कि नहीं आ रहा है, पक्का आ रहा है बच्चा लोगों। और यहाँ पे क्या आ जाएगा, डबल बॉन्ड, अल्फा बीटा के बीच में double bond. The name of this is one methyl, one पे ना, तो नाम होगा वन मिथाइल साइक्लोहेक्सीन। ये सबको आ रहा है कि नहीं आ रहा है, जल्दी बोलिए फटाफट से, क्लियर पक्का। चलिए तो ये था सेक्शन सी, और सेक्शन सी करते करते हमें हो गए फोर्टी मिनट्स। ओके, आपको टाइम लगेगा आपको, बट आप एक्यूरेसी मेंटेन करें, बहुत मज़े आने वाले हैं आपको पेपर में। अब ये नहीं पता मुझे पेपर में क्या आने वाला है, बट क्वेश्चंस का लेवल्स ऐसे ही होते हैं। चलिए आपका क्या है, पैसेज बेस्ड क्वेश्चन है, पूरी रामायण आप पढ़ते रहना, मैं डायरेक्ट क्वेश्चन पे पहुंच रहा हूँ। ओके, और क्वेश्चन है पहला, इधर फर्स्ट क्वेश्चन, चलिए, व्हाट इज, वैसे मुझे लगता नहीं कि कोई इसमें पैसेज में आंसर्स होते हैं, तो इसलिए पढ़िए, और ये पंद्रह मिनट के गैप में पढ़िए, जो शुरुआत का पंद्रह मिनट होता है। What is the name of the linkage which holds together monosaccharide unit is sucrose. दो मोनोसैकेराइड को किसी डाइसैकेराइड में जोड़ने के जो काम आती है linkage, that linkage is glycosidic linkage, है ना, पक्का पूरा ना, चाहे तो फ्री में डिफाइन कर सकते हैं, बट तभी जब आपको आती हो, अदरवाइज केवल इतना नाम पूछा। Name the water insoluble component of starch. आपको पता है दो कंपोनेंट होते हैं, अमाइलोज, अमाइलोपेक्टिन, और यहाँ पे वाटर इंसॉल्युबल पूछा है तो अमाइलोपेक्टिन। ओके, चलिए, why does glucose not give two four D N P test, मैंने लिखा हुआ है। ग्लूकोज में कौन सी स्ट्रक्चर होती है, साइक्लिक, क्योंकि ओपन चेन स्ट्रक्चर की लिमिटेशन है, because glucose has cyclic structure and, and its aldehyde group is not free, aldehyde group is not free, not free. First वाला एल्डिहाइड ध्यान है, पांचवे वाले ओ एच के संग रिंग बना लेता था, हेमी एसिटल, पूरा लिखना है ना, नॉट फ्री। क्लियर, पक्का। चलिए, when glucose is heated with methyl alcohol in the presence of dry HCl, it forms two methyl glucose, it is true or false. Okay, तो ये क्वेश्चन आउट ऑफ सिलेबस है, हमारे सिलेबस में नहीं है। ओके, तो याद रखना, इसलिए मैं इसे नहीं करा रहा हूँ, आएगा भी नहीं। चलिए नेक्स्ट आगे की ओर मूव करते हैं। Question number thirty two, two solution है और सॉल्यूशन में से आ गया, तो आइए भैया, व्हाट इज मीन्ट बाय, इधर what is meant by isotonic solution, सबको पता होना चाहिए वो सॉल्यूशन, टू सॉल्यूशंस, अच्छा क्वेश्चन है, having same osmotic pressure, same osmotic pressure, same concentration तो जरूरी नहीं हो आइसोटोनिक की, बट ऑस्मोटिक प्रेशर हमेशा सेम होगा, same osmotic pressure, osmotic pressure same होता है, pi equals to C R T, R और टी तो सेम, तब कंसंट्रेशन सेम होती है। Clear. Which concentration of sodium chloride solution is suitable for transfusion into blood, कितनी कंसंट्रेशन होती है, तो मैंने आपको कॉपी में लिखा है zero point nine one percent है, वो ब्लड में ट्रांसफ्यूजन के लिए क्या होती है सूटेबल, क्योंकि ये कैसा होता है आइसोटोनिक, ओके विद ब्लड। अगर इससे कम ज़्यादा होगा तो वो आरबीसी फूल या फट सकती हैं, पिचक सकती हैं, कुछ भी हो सकता है। ओके, अब क्या कह रहा है, if a solution of three gram sodium chloride dissolve in five hundred M L of water is injected in the body, what will happen to the blood cells. Okay, अब देखिए कितना अच्छा है, पहले हमें कंसंट्रेशन निकालनी है। Concentration three gram of sodium chloride five hundred millilitre, तो आप कंसंट्रेशन निकालेंगे मास परसेंटेज, अरे निकाल लेंगे यार, क्या आसान सा तो है। ओके, तो, अम, कंसंट्रेशन मैं निकालूं, चलो तो परसेंटेज निकाल लो, डब्लू अपॉन बी निकालते हैं, कौन सी, डब्लू अपॉन बी। तो बच्चा लोगों को क्या आएगा, three upon five hundred M L है, है ना, ऊपर क्या आएगा थाउजेंड, बोलो, एम एल है ना, पक्का आ रहा है, पक्का। तो कितना आ जाएगा जी, थाउजेंड एम एल में है ना, तो और तो दो बार गया, कितना आ गया सिक्स, बट जो आया थाउजेंड में, हमें निकालना हंड्रेड में, तो जीरो पॉइंट सिक्स परसेंट आ जाएगा। कितना आ जाएगा, जीरो पॉइंट सिक्स परसेंट। अब जीरो पॉइंट सिक्स परसेंट आया और है यहाँ पे जीरो पॉइंट नाइन, तो अब बताइए क्या होगा। ढंग से देखना, वही टॉनिक वाला क्वेश्चन आ गया। आरबीसी के अंदर है जीरो पॉइंट नाइन, बाहर की कंसंट्रेशन जीरो पॉइंट सिक्स, कंसंट्रेशन कहाँ पे ज़्यादा है, कहाँ पे ज़्यादा है, अंदर, तो पानी कहाँ पे ज़्यादा होगा, बाहर, तो पानी हमेशा ज़्यादा से कहाँ पे जाता है, कम की ओर, तो पानी अंदर जाएगा और सेल बस्ट हो सकती है, फट सकती है। ओके, बहुत अच्छा क्वेश्चन था, टफ क्वेश्चन दे दिया, बहुत बढ़िया था। What is the difference between hypertonic और हाइपरटोनिक सॉल्यूशन, सबको आता होगा इसलिए मैं बता नहीं रहा हूँ, अच्छी तरह से करना। चलिए कैलकुलेट, ओके ये क्वेश्चन तो हंड्रेड परसेंट आएगा पेपर में, ले लेना। सीधा सीधा अभी परसों जब मैंने कराया था तब कराया था, और आ, क्या कराया था, delta G naught equals to minus N F E naught cell, okay, और <clears throat> माइनस एन आएगा two F A nine six five zero zero, और ई नॉट सेल आप इन दोनों को ऐड करके वही ई not cathode L O यार, एक एक लाइन तो करानी पड़ रही है। E naught cathode minus E naught anode, solve करेंगे वन पॉइंट वन जीरो वोल्ट आ जाएगा। वही क्वेश्चन है यार, one point one zero solve करके आंसर आएगा माइनस में, आंसर लिख देंगे that is जो भी आंसर आएगा आप देख लेंगे पक्का। Two one two three zero zero joule per mole. अच्छा क्वेश्चन था। Two advantage of fuel cell सबको पता होना चाहिए, एक तो पॉल्यूशन फ्री होता है, हाई एफिशिएंसी होती है और लाइटर होता है एज जनरेटर के कंपैरिजन में। Out of the following pairs, ये क्वेश्चन मैंने अभी लेटेस्ट कराया था, सेम क्वेश्चन है, आप खुद करेंगे, बहुत अच्छा क्वेश्चन था। Give two points of difference between electrochemical electrolytic cell, ये सेम क्वेश्चन मैं करा चुका हूँ अभी आप। थर्टी फोर आ जाइए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। <coughs> C six H five C H O N A C N S C L, तो इसको ऐसे लिखेंगे, इस this is addition reaction C O H. मैंने जी अभी सब कराए थे क्वेश्चन, एन ए सी एन और एस सी एल, तो एस सी एन बन जाएगा, साइनोहाइड्रिन बनेगा, तो क्या बन जाएगा बच्चा लोगों, this C O H, O से क्या जोड़ेगा एच, और सी सी एच इससे क्या जोड़ेगा सी एन, साइनोहाइड्रिन बन गया। सबको आगे के लिए आगे बताइए, पक्का आगे, पक्का पक्का। चलिए नेक्स्ट, ये आपका Grignard reagent, di alkyl cadmium, और this is very easy है और बहुत इंपॉर्टेंट है, कीटोन्स बनते हैं, सबको पता होना चाहिए। तरीका बता दूं, पहले इसके हिस्से को जोड़ो C H three C O, और फिर इसके हिस्से को ले डालो उल्टा करके C H two C six H five और plus C D C L two. Clear.
चलिए नेक्स्ट है बच्चा लोगों, ओह this is H B Z reaction. सारी क्वेश्चंस एच बी जेड में क्या होता है, दिस इज अल्फा कार्बन, यहाँ से एच निकलेगी और यहाँ पे बी आर आ जाएगा, पक्का H B Z reaction. What happens when propanol is treated with methyl magnesium hydride and then hydrolysed. सबको आता है प्रोपेनॉन को मतलब क्या बन जाएगा, प्रोपेनॉन को ग्रिग्नार्ड एजेंट से रिएक्शन करा रहे हैं, टर्सरी अल्कोहल बन जाएगा। <coughs> टर्सरी अल्कोहल खुद बनाएंगे। Benzene is treated with C H three C O C L in the presence of, uh, that is Friedel Craft acylation और एसिटोफिनॉन बन जाएगा, एसिटोफिनॉन क्लियर। चलिए ये, ये आपकी एल्डोल कंडेंसेशन है, कराई थी अभी। This is acetophenone, this is Clemmensen reduction, पक्का आएंगे ये पेपर में आपको रिएक्शंस और तरीके सब पता है। और दिस इज रोजनमुंड रिएक्शन। अब देखिए इस, इस पूरे पेपर में उसने कोई नेमिंग रिएक्शन पूछी नहीं पूछी, ऐसे पूछी। अब रोजनमुंड रिएक्शन आपको आती है, खुद लिखेंगे, खुद आनी चाहिए, क्लियर। ये दोबारा से पूछ लिया उसने, पी के वैल्यू जैसे सेम क्वेश्चन आ गया वापस से। चलिए नेक्स्ट थर्टी फाइव, ये डी ब्लॉक आ गया। डी ब्लॉक में क्या कह रहा है question, copper first compounds are white whereas copper second compounds are coloured. और जब भी कलर और उसकी बात आए तो इसमें क्या होगा, डी डी ट्रांजिशन नहीं होगा, कोई भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है, और इसमें डी डी ट्रांजिशन होगा क्योंकि इसमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, डी डी ट्रांजिशन। ऐसे लाइंस को अंडरलाइन करते हैं, पूरा लिखते हैं, पक्का नंबर आएगा। Chromates change their colour when kept in an acidic solution, सबको पता होना चाहिए क्रोमेट है, ओके, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। Chromate changes to dichromate in the acidic medium, okay, acidic medium में ये वाली रिएक्शंस भी लिखेंगे, इफेक्ट ऑफ पीएच इंपॉर्टेंट डाल देना। और dichromate changes into chromates in the basic medium, ये पक्का क्वेश्चन आता है, इंपॉर्टेंट डाल देना hundred percent. Z N C D H G are considered D block element but not as transition element, easiest question है, सबको आता होगा क्योंकि इसमें क्या नहीं होते बेटा, इनकम्प्लीटली फिल्ड डी ऑर्बिटल्स नहीं पाए जाते हैं, नाइदर इनकी एटॉमिक स्टेट में ना ही इनकी ऑक्सीडेशन स्टेट में। और कैलकुलेट स्पिन ओनली मोमेंटम, इसका कॉन्फ़िगरेशन करिए, सी ओ टू पॉजिटिव है, चलो मैं कर ही दे रहा हूँ। सी ओ ए आर सत्ताईस होता है, three D four S two seven, अब टू पॉजिटिव है तो C O two positive, A R three D seven, okay seven है तो आइए इसमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, एक दो तीन चार पाँच छः सात, कितने अनपेयर्ड है, थ्री, थ्री का वो निकालिए, फॉर्मूला सबको पता होगा, mu equals to root N N plus two, तो थ्री फाइव रूट एट आ जाएगा आंसर, रूट एट थ्री दो फाइव, सॉरी रूट फिफ्टीन, अब जो भी आंसर है देख लीजिए, <coughs> रूट फिफ्टीन है, ओके। चलिए, और electronic configuration C O C O two positive दोनों का लिख दिया मैंने। Give three points of difference between lanthanide electron, सबको आता है। Give reason and select one atom and ion which will exhibit aux property. ओहो, एग्जिबिट डायमैग्नेटिक बिहेवियर। देखिए डायमैग्नेटिक होता है जिसमें एक भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन ना हो, और एक भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन ना हो इसका मतलब है कौन होगा, एस सी थ्री पॉजिटिव, एक भी अनपेयर्ड नहीं होता।
सी आर और C U high melting and boiling point common sense C R का होता है क्योंकि इसमें सबसे ज़्यादा अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होते हैं। मेटेलिक बॉन्डिंग बहुत स्ट्रॉन्ग होती है, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग मेटेलिक बॉन्डिंग, पक्का आता है question, strong metallic bonding. Clear. चलिए तो ये था पूरा पेपर और हमने इस पेपर को देखिए फटाफट से कर लिया फिफ्टी मिनट्स में और अच्छी तरह से आपको समझ में आया होगा। और जो क्वेश्चन नहीं आया वो आप दोबारा देखिए और करिए, पढ़ते रहिए खूब सारा। बोलो बाबा अम्मा की जय। गुड नाइट बच्चों, बोलो बाबा अम्मा की जय।